राधे राधे एवरीवन। फ्रेंड्स, माघ का अति पावन और पुण्यदायी महीना शुरू हो गया है। शास्त्रों में माघ के महीने में स्नान दान आदि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बताया गया है। जिस तरह कार्तिक का स्नान बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, माघ का स्नान उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा होती है और इस ठंड में इसे कठिन तपस्या के बराबर माना जाता है। माघ स्नान के संपूर्ण नियम क्या-क्या होते हैं, इसका वीडियो मैंने चैनल पे अभी रिसेंटली अपलोड किया है। यदि आप माघ स्नान के संपूर्ण नियम जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। फ्रेंड्स, माघ स्नान करने से जीवन में सुख समृद्धि पुण्य की हमें प्राप्ति होती है और अनंत गुना फल की प्राप्ति होती है और जाने अनजाने में जो भी हमसे पाप कर्म हो जाते हैं उससे भी हमें मुक्ति मिल जाती है। माघ स्नान जब हम करते हैं तो सुबह सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि सूर्य उदय होने से पहले उठ करके स्नान करते हैं। स्नान करने के बाद में तुलसी जी के पास में बैठ करके श्री हरि भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। साथ में सूर्य को भी अर्घ्य दिया जाता है और वहीं पर बैठ करके कुछ कथा कहानियाँ भी कही जाती हैं। माघ स्नान में जब हम ये कहानियाँ कहते हैं, डेली सुनते हैं, तभी हमारा माघ स्नान संपूर्ण माना जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको वही कथाएं सुनाने वाली हूँ। सारी कथाएं माघ स्नान में सुनी जाने वाली एक ही वीडियो में आपको यहाँ पर प्राप्त होने वाली हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप वीडियो को अंत तक जरूर सुनना। कथा सुनते समय पास में एक जल का लोटा भर के रखें और हाथ में या तो चावल या फूल ले लें और कथा सुनते समय हुंकारे हमें बीच-बीच में जरूर भरते रहने चाहिए। इससे हमें हमारी कथा सुनने का और पूजा का पूरा पुण्य लाभ हमें प्राप्त होता है। तो सबसे पहली कथा जो है वो है गणेश जी की कथा। गणेश जी की कहानी। एक बुढ़िया माई थी, वह मिट्टी के गणेश जी की पूजा करती थी। रोज बनाए रोज गल जाए। एक सेठ का मकान बन रहा था। वो बोली, मेरा पत्थर का गणेश बना दो। मिस्त्री बोले कि हम जितने तेरा पत्थर का गणेश घड़ेंगे उतने अपनी दीवार ना चिनेंगे। बुढ़िया बोली, राम करे तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। अब उनकी दीवार टेढ़ी हो गई। वो चिने सो ढा देवें, चिने सो ढा देवें, चिने और ढा देवें। इस तरह करते करते शाम हो गई। शाम को सेठ आया। उसने कहा, आज कुछ भी काम नहीं किया। वो कहने लगा, एक बुढ़िया आई थी, वो कह रही थी मेरा पत्थर का गणेश घड़ दो, हमने नहीं घड़ा। उसने कहा तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। सेठ ने बुढ़िया बुलवाई। सेठ ने कहा, हे माई, हम तेरा सोने का गणेश गढ़वा देंगे, हमारी दीवार सीधी कर दो। सेठ ने बुढ़िया को सोने का गणेश बनवा दिया। सेठ की दीवार सीधी हो गई। जैसे सेठ की दीवार सीधी की वैसी सबकी करना। हे गणेश जी महाराज, कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सबका कल्याण करना। जय गणेश भगवान। तुलसी जी की कहानी। माघ के महीने में सब कोई तुलसी जी को सींचने जाती। कोई तो सींच के आ जाती, पर एक बुढ़िया माई आती और तुलसी माता से रोजाना कहती, हे तुलसी माता सबकी दाता, मैं बिड़ला सींचू तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसी माता अड़ुआ दे लड़ुआ दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा गास दे, बैकुंठ का बास दे, चटक के चाल दे, पटक के मौत दे, चंदन की काट दे, झालर की झनकार दे, साई का राज दे, दाल भात का जीमन दे, ग्यारस का दिन दे, श्री कृष्ण का कंधा दे। इतनी बात सुनकर के तुलसी माता सूखने लगी। एक बार भगवान श्री कृष्ण ने पूछा कि तुम्हारे पास तो इतनी औरतें आती हैं तुम्हें जिमावे गावे, तो तुम भी कैसे सूखने लगी? तुलसी माता ने कहा कि एक बुढ़िया माई आती है जो रोजाना इतनी बात कहकर जाती है, मैं और सब कुछ तो दे दूंगी पर आपका कंधा कहाँ से दूंगी? तो श्री कृष्ण ने कहा कि तुम उनसे कह देना मैं कंधा अपने आप दे आऊँगा। थोड़े दिनों बाद बुढ़िया मर गई। सब कोई उसको उठाने लगे, पर वे इतनी भारी हो गई कि किसी से उठे ही नहीं। सब कोई कहने लगे पाप घाट की माला फिरती थी, इससे भी इतनी भारी हो गई। भगवान बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके आए। सबसे पूछने लगे, भाई इतनी भीड़ क्यों हो रही है? सब बोले एक बुढ़िया मर गई है, पापी नहीं थी इसलिए किसी से उठती ही नहीं। जब भगवान बोले कि मैं इसके कान में कुछ कहता हूँ, शायद ये उठ जाए। सबने कहा जा तू भी अपनी मन की निकाल ले। भगवान ने जाकर उसके कान में कहा, हे बुढ़िया माई, तू बिड़ला सींचे मेरा, मैं करूँ निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अड़ुआ ले लड़ुआ ले, पीतम्बर की धोती ले, मीठा मीठा ग्रास ले, बैकुंठ का बास ले, चटक के चाल ले, पटक के मौत ले, चंदन की काट ले, झालर की झणकार ले, साईं का राज दे, दाल भात का जीवन ले, श्री कृष्ण का कंधा ले। इतना सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई। भगवान कंधे पर ले गए, उसकी मुक्ति हो गई। हे तुलसी माता, जैसे उसकी मुक्ति करी ऐसी हमारी भी करियो। कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सबकी करियो। जैसे श्री कृष्ण भगवान ने उस बुढ़िया को कंधा दिया वैसे सबको मिले। जय तुलसी मैया, जय कृष्ण भगवान। सूर्य भगवान की कहानी। एक बार एक बूढ़ा ब्राह्मण था। वो रोज सूर्य भगवान की पूजा करता था। वह रोज सूर्य को जल सींचता था, उनकी पूजा करता और सारा दिन भगवान सूर्य नारायण के ध्यान में ही मगन रहता। कामकाज कुछ करता नहीं था, उसे कमाना आता ही नहीं था। घर वाले बहुत परेशान थे। उसकी पत्नी भी उसे कमाने के लिए कहती तो ब्राह्मण कह देता मुझे कमाना आता ही नहीं है। आसपास के लोग भी उसे ताने देने लगे थे कि कामकाज कुछ करता नहीं है, बस सारा दिन माला फेरता रहता है। सबके उल्हाने से परेशान होकर के वह एक दिन अपना लोटा माला लेकर के वह घर से निकल गया और घर से निकलने के बाद वह एक जंगल में गया। जंगल में उसने देखा कि एक तालाब सूखा पड़ा है, थोड़ा सा ही पानी तालाब में है और तालाब के किनारे एक पीपल का पेड़ है जो सूख गया है। ब्राह्मण जाकर पीपल के पेड़ के पास ही रहने लगा। वह रोजाना सूर्य को अर्घ्य देता। तालाब में जो थोड़ा सा पानी था उसी में से एक लोटा पानी लाता और सूर्य को अर्घ्य देता। जैसे ही जल सींचता उस अर्घ्य का जल पीपल की जड़ में जाता और बाकी का पानी वापस से तालाब में चला जाता।
देखते ही देखते पीपल हरा होने लगा और तालाब का तालाब भी पानी से भर गया। पीपल के पेड़ से एक आवाज़ आने लगी। सुबह जब ब्राह्मण देवता सूर्य नारायण की पूजा करने जाते, जल सींचते तो उसके बाद पीपल से आवाज़ आती कि हे ब्राह्मण देवता, मांगो क्या मांगना चाहते हो। ब्राह्मण डर गया और सोचने लगा, जरूर इस पीपल में कोई ना कोई भूत पिशाच रहता है। डर के मारे ब्राह्मण सूखने लगा। ब्राह्मणी कभी कभार ब्राह्मण का हाल चाल पूछने वहां आ जाया करती थी। जब ब्राह्मणी आई तो उसने कहा कि आप क्यों सूख रहे हो, कोई चिंता है तो मुझे कहिए। तब ब्राह्मण ने पीपल से आने वाली आवाज़ की सारी बातें बताई। ब्राह्मणी ने कहा कि ये और कोई और नहीं, ये सूर्य भगवान ही हैं। अब की बार जब सूर्य देवता आपसे पूछे कि आपको क्या चाहिए, तब उनसे अन्न, धन, बेटे, बहुए, पोते, पोती, लक्ष्मी, घर, वर, निरोगी काया, अंत में मोक्ष, ये सब मांग लेना। ब्राह्मण ने कहा ठीक है। अगले दिन जब ब्राह्मण ने सूर्य नारायण की पूजा की, उसके बाद पीपल से फिर से आवा, आवाज़ आई तो कि ब्राह्मण मांगो क्या मांगते हो? तो ब्राह्मण ने कहा कि अगर आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मुझे अन्न, धन, वस्त्र, बेटे, बहुएं, पोते, पोती, लक्ष्मी, घर, वर, निरोगी काया और अंत में मोक्ष, ये सब मुझे प्रदान करें। यह सुनकर सूर्य भगवान बोले कि हे ब्राह्मण देवता, आपने तो मुझे ठग लिया, मैं तो आपको बहुत भोला समझता था, परंतु कोई बात नहीं, तुमने जो जो मांगा है वो सब तुम्हें मैं देता हूँ। अब तो ब्राह्मण के घर ठाठ हो गए। ब्राह्मण फिर से अपनी पूजा में लीन हो गए। एक बार ब्राह्मण ने सोचा कि चलो अपने नगर की तरफ चल करके अपने घर को देख आता हूँ, घर परिवार से मिल आता हूँ, घर परिवार कैसा है। जब वो घर की तरफ चला तो वहाँ पर उसने देखा कि महल बन गया है, अन्न धन के भंडारे भरे हुए हैं, महल के छज्जे पर ब्राह्मणी बैठी हुई है। तब ब्राह्मणी ने देखा कि उसका पति आया है तो बच्चों से कहकर के उसने उन्हें अंदर बुला लिया। अंदर बुलाने के बाद ब्राह्मणी ने बताया कि हे नाथ, ये सब सूर्य भगवान की ही कृपा है और आपकी पूजा का ही ये फल है जो सूर्य भगवान ने हमें इतना दिया है। यह जानकर वह ब्राह्मण बहुत प्रसन्न हुआ। ब्राह्मणी ने उसे घर में ही रहने को कहा, पर वो घर पर नहीं रहा। वापस जंगल में जाकर के उसी पेड़ के नीचे बैठ गया और सूर्य भगवान की आराधना में लीन हो गया। हे सूर्य भगवान, जैसे उस जैसी कृपा आपने ब्राह्मण पर और उसके परिवार पर की, वैसी सब पर करना। कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सब पर करना, हम पर भी करना। जय सूर्य भगवान। धर्मराज की कहानी। एक बुढ़िया माई थी, वो बहुत व्रत किया करती थी। एक दिन भगवान के घर से यमदूत उसे लेने आ गए। बुढ़िया मर गई। यमदूत के साथ वो चल पड़ी। आगे गहरी नदी बह रही थी। बुढ़िया माई डूबने लगी। तब यमराज ने पूछा, माई गाय दान की थी क्या? अब बुढ़िया माई ने मन ही मन गाय का ध्यान किया तो गाय माता वहाँ प्रकट हो गई। गाय की पूंछ पकड़ के बुढ़िया माई ने वो नदी पार कर ली। थोड़ा आगे गए तो काले कुत्ते उसे खाने को दौड़े। तब यमराज ने पूछा, कुत्ते को रोटी दी है क्या? तब बुढ़िया माई ने मन ही मन कुत्ते का ध्यान किया तो कुत्ते वापस चले गए। आगे चली तो काले कौए बुढ़िया माई को चोंच मारने लगे। तब यमराज जी ने कहा कि ब्राह्मण की बेटी के सिर में तेल लगाने को दिया था कि नहीं? बुढ़िया माई ने ब्राह्मण की बेटी को याद किया तो कौओं ने चोंच मारना छोड़ दिया। आगे गई तो पैरों में कांटे चुभने लगे। तब यमराज जी ने कहा, चप्पल दान की थी कि नहीं? बुढ़िया माई ने याद किया तो चप्पल पैरों में आ गई। आगे चली तो चित्रगुप्त जी ने यमराज जी से कहा कि आप किसे लेकर के आए हो? तब यमराज जी ने कहा कि ये बुढ़िया माई ने दान पुण्य तो बहुत किया है, लेकिन धर्मराज जी का कुछ भी नहीं किया, इसलिए आगे के द्वार बंद है। तब बुढ़िया माई बोली, मुझे सात दिन का समय दे दो, धरती पर वापस जाने दो। सात दिन तक कहानी सुनकर के उद्यापन करने के बाद मैं वापस आ जाऊंगी। बुढ़िया माई वापस धरती पर आ गई। पूरे गांव में खबर फैल गई कि बुढ़िया माई भूतनी के रूप में आई है। जब वो अपने घर गई तो बेटे बहू ने उसे भूतनी समझ करके किवाड़ बंद कर लिए। तब उसने बेटे बहू से कहा कि मैं भूतनी नहीं हूँ, मैं तो धर्मराज जी की कहानी कहने के लिए वापस घर आई हूँ। मैं हर दिन धर्मराज जी की कहानी सुन करके उद्यापन करने के बाद में परलोक चली जाऊंगी। ये सुन करके बेटे बहू ने उसकी कहानी की सारी सामग्री ला दी। उसके बाद में बुढ़िया ने कहानी कही, बेटों ने हुंकारे नहीं भरा। तब बुढ़िया माई पड़ोसन के पास गई। उसने कहा कि बहन मेरी कहानी सुन लो। पड़ोसन ने कहानी सुनी और हुंकारा भी भर दिया। बुढ़िया माई ने सात दिन के बाद में कहानी सुन करके उद्यापन कर दिया और सारा सामान दान कर धर्मराज जी ने बुढ़िया माई के लिए विमान भेजा। विमान देख करके सभी गांव वाले स्वर्ग जाने को तैयार हो गए। तब बुढ़िया माई बोली कि मेरी कहानी तो सिर्फ पड़ोसन ने सुनी थी। सारे गांव वालों ने बुढ़िया माई के पैर पकड़ लिए। उसे धर्मराज जी की कहानी सुनने के लिए कहा, सुनाने के लिए कहा। कहानी सुनने के बाद में सभी विमान में बैठकर स्वर्ग वो पहुंच गए। तब धर्मा धर्मराज जी बोले, मैंने तो सिर्फ बुढ़िया माई के लिए विमान भेजा था, यहाँ तो पूरा गांव वाले इकट्ठे हो गए। तब बुढ़िया माई ने कहा कि मेरी कहानी इन सब ने भी सुनी है, इसलिए आधा पुण्य इनको भी दे दो। तब धर्मराज जी ने सारे गांव वालों को स्वर्ग में वास दिया। हे धर्मराज जी महाराज, जैसे बुढ़िया माई को स्वर्ग दिया वैसे सबको देना। कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सारे परिवार को देना, हमको भी देना। जय धर्मराज भगवान की। पीपल पथवारी की कहानी। एक गुजरी थी, उसने अपनी बहू से कहा कि तू दूध दही बेचाया कर। वो दूध दही बेचने गई। माघ का महीना चल रहा था। वहाँ पर सब स्त्रियां पीपल सींचने आती थी। वो भी वहाँ बैठ गई और उनसे पूछने लगी कि तुम क्या कर रही हो। महिलाएं बोली, हम तो पीपल पथवारी सींच रही हैं। उसने पूछा, इससे क्या होता है? उन्होंने जवाब दिया, इसे करने से अन्न धन मिलता है, वर्षों का बिछड़ा हुआ पति मिलता है। तब गुजरी ने कहा, तुम तो पानी से सींच रही हो, मैं तो दूध दही से सींचूंगी। वो सारा दूध दही पीपल पथवारी पे चढ़ाती।
उसकी सास रोज कहती, दूध दही बेच करके आई है तो पैसे ला करके दे। उसने कहा कि जब माघ का महीना पूरा हो जाएगा तब ला करके दे दूंगी। ऐसे ही करते करते पूरा माघ का महीना पूरा हो गया। पूर्णिमा के दिन गुजरी पीपल पथवारी के पास धरना दे करके बैठ गई। पीपल ने पूछा कि तुम यहाँ क्यों पड़ी है? उसने कहा, मेरी सास दूध दही के पैसे मांगेगी, लेकिन मेरे पास तो पैसे नहीं है। पीपल ने कहा, मेरे पास भी पैसे नहीं है, ये फूल पत्ते कंकड़ पत्थर पड़े हैं, ये ले जा और इन्हें कुठले में रख दे। जब सास पूछे तो इन्हें दे देना। सास ने बहू से पूछा, बहू पैसे लाई है? तो गुजरी ने कहा, मैंने पैसे कुठले कुठले में रख दिए हैं। जब सास ने कुठला खोल के देखा तो देखती ही रह गई, उसमें हीरे मोती जगमगा रहे हैं। सास बोली, बहू इतना पैसा कहाँ से लाई? बहू ने आकर देखा तो कुठला धन से भरा हुआ है। तब गुजरी ने कहा, सासू माँ, मैंने तो एक महीने दूध दही से पीपल पथवारी सींचा था और जब मैंने उनसे धन मांगा तो उन्होंने मुझे फूल पत्ते कंकड़ पत्थर दे करके कुठले में रखने के लिए बोल दिया। ये सब तो हीरे मोती बन गए। तब सासू जी ने कहा कि अब की बार मैं भी पथवारी सींचूंगी। अब सासू क्या करती, दूध दही तो बेच आती और हांडी धो करके पीपल पथवारी में डाल आती। फिर बहू से कहती कि बहू मुझसे पैसे मांग। बहू ने कहा, कभी बहू भी सास से पैसे मांगती है? तो सास बोली, नहीं तुझे पैसे मांगने ही पड़ेंगे, तू मुझसे पैसे मांग। बहू ने पैसे मांगे। सास ने कहा कि जब माघ का महीना बीत जाएगा तब ला करके दे दूंगी। माघ का पूरा महीना बीत गया। बहू ने पैसे मांगे। सास पीपल के पास जा करके धरना दे करके बैठ गई। उन्होंने उसे भी वही फूल पत्ते कंकड़ पत्थर दे दिए और कहा, जाकर के इन्हें कुठले में रख देना। जब बहू ने उसे खोल करके देखा तो उसमें तो कीड़े मकोड़े बिलबिला रहे थे। बहू ने सास से कहा, तब सास ने गुस्से से कहा कि पीपल पथवारी ने तो दुहात की है, उन्होंने तुझे तो धन दिया और मुझे कीड़े मकोड़े दे दिए। तब सब बोले कि बहू तो सच से सींचती थी और सास धन की भूख से सींचती थी, इसलिए पथवारी माता जैसे बहू को दिया वैसे सबको देना, जैसे सास को दिया वैसे किसी को न देना। कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सबको देना, हमको भी देना। जय पीपल पथवारी। विष्णु भगवान की कहानी। एक सेठ सेठानी थे। सेठानी विष्णु भगवान की बहुत पूजा किया करती थी, लेकिन सेठ को ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। सेठ ने कहा कि तुम घर का ध्यान तो देने की बजाय हर समय विष्णु भगवान विष्णु भगवान करती रहती हो। इसलिए सेठ ने सेठानी को घर से निकाल दिया। वह चलते चलते एक दूसरे नगर में पहुंच गई। वहां पास ही मिट्टी की खदान में चार आदमी मिट्टी खोद रहे थे। सेठानी उनके पास जाकर के बोली, भाई मुझे गुजारे के लिए कुछ काम दे दो। उन्होंने उसे काम पर रख लिया। मिट्टी खोदने से सेठानी के हाथों में छाले पड़ गए और मिट्टी ढोने से सिर के बाल भी उड़ने लगे। तो वो आदमी बोले, बहन तुम संपन्न भरे पूरे घर की लगती हो, इसलिए तुम मिट्टी खोदने का काम मत करो, हमारे घर पर काम कर लिया करो। वो उसे अपने घर ले गए। वो रोज चार मुट्ठी अनाज लाते थे और चारों बांट करके खाते थे। सेठानी बोली, कल से आठ मुट्ठी अनाज लेकर के आना।
दूसरे दिन वो आठ मुट्ठी अनाज लेकर के आए। सेठानी ने पड़ोसन के घर से आग ला करके भोजन बनाया। पहले विष्णु भगवान को भोग लगाया, फिर सबको भोजन परोसा। भाई बोले, बहन भोजन आज बहुत स्वाद बना है। बहन बोली, भगवान का झूठा है तभी तो स्वाद लग रहा है। उधर सेठ के घर में अन्न धन की लाले पड़ गए, वह भूखा मरने लगा। सब बोले, सेठानी के भाग से ही खाया करते थे। सेठ सेठानी को ढूंढने निकल पड़ा। ढूंढते ढूंढते वो भी उसी नगर में आ पहुंचा। वहां उसने उन्हीं चार आदमियों को मिट्टी खोदते देखा। उसने कहा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो। वे बोले, हाँ भाई तू भी मिट्टी खोद ले। वह मिट्टी खोदने लगा। उसके हाथों में भी छाले पड़ गए और सिर के बाल भी उड़ गए। आदमी बोले, भाई तुम अच्छे घर के लगते हो तो तुम मिट्टी खोदने का काम मत करो, हमारे घर पर जाकर के तुम काम कर लिया करो। वह उसे भी अपने घर ले गए। वहां जाकर के सेठ ने सेठानी को पहचान लिया, लेकिन सेठानी उसे नहीं पहचान पाई क्योंकि वो हमेशा घूंघट में ही रहती थी। सेठानी ने भोजन बनाया, विष्णु भगवान को भोग लगाया और उसके बाद में भोजन परोसा। जब सेठ की थाली में परोसने लगी तो विष्णु भगवान ने उसका हाथ पकड़ लिया। भाई बोले, बहन ये क्या कर रही हो? बहन बोली, भाई मैं कुछ नहीं कर रही, मेरा तो विष्णु भगवान ने हाथ पकड़ लिया है। भाई बोला, हमें भी अपने भगवान के दर्शन कराओ। सेठ ने भी विष्णु भगवान से प्रार्थना की। विष्णु भगवान ने सबको दर्शन दिए। सेठ ने सेठानी से क्षमा मांगी और उन सभी के अन्न धन के भंडारे भर गए। भाइयों ने खूब सारा धन देकर के बहन को विदा किया। सेठ सेठानी दोनों मिलकर के विष्णु भगवान की पूजा करने लगे। उनके अन्न धन के भंडारे भर गए। हे विष्णु भगवान, जैसे आपने सेठ सेठानी को दिया वैसे सबको देना। कहानी कहते सुनते हुंकारे भरते सबको देना, सारे परिवार को देना, हमको भी देना। जय विष्णु भगवान। नगर बसेरे की कहानी। एक जाट का था, एक भाट का था, दोनों दोस्त थे। जाट का चला बहन के, भाट का चला सासरे। रास्ते में कुएं की पाल पर दोनों बैठ गए। जाट का बोला, नगर बसेरा कर ले। भाट का बोला कि मैं तो सासरे जा रहा हूँ, खूब खातिर होगी सो तू कर। जाट कुएं की पाल पर बैठ करके पानी की घंटी और चावल का दाना लेकर के नगर बसेरा करने लगा और बोला, नगर बसेरा जो करे सो मल धोवे पाव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ, माना देगी मावसी देगी द्वारका का वास, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्टी छठी रास, मेरा जिबड़ो श्री कृष्ण के पास, डालू पानी हो जाएगी झट से निकल जाए मेरा जी। यह कह करके वह चल पड़ा। जाट की बहन ने खूब बुरा चावल जिमा करके खूब बातचीत की। भाट का पहुंचा तो सासरे में आग लग गई। बुझाते बुझाते राख उठाते उठाते हाथ भी काला मुंह भी काला। रोटी ना पानी, पड़ोसन आई, जवाई आया है उसका पानी भी नहीं पूछा। सास बोली, क्या करूं, मेरा टापड़ा फूंकता चला आया। पड़ोसन ने रोटी और छाछ दी, उसने खा ली। शाम को दोनों फिर मिले। दोनों बोले, कह बात। भाट का बोला, मेरे ससुराल में आग लगी पाई, बुझाते बुझाते हाथ भी काला मुंह भी काला, रोटी ना पानी। जाट का बोला, मेरी तो खूब खातिर हुई। मैंने कही थी ना नगर बेसरा कर ले। बोला अब आ अब कर ले। भाट का बोला अब भी ना करूं, तेरी मावसी है, पता नहीं रोटी दे या ना दे, मेरी तो माँ है, दही का छुंछली चूरमा की पेड़ी धरी पावेगी। भाट के ने नहीं किया। जाट के ने नगर बे नगर बसेरा करा। नगर बसेरा जो करे सो मल धोवे पाँव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ, माँ माँ देना मावसी देगा द्वारका का वास, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्टी छठी रास, मेरा जिबड़ा श्री कृष्ण के पास, डालू पानी हो जाएगी झट से निकल जाए मेरा जी। करके वह चल पड़ा। घर पहुंचते ही जाट की मासी ने खूब लाड़ चाव किए। भाट का घर गया तो उसकी भैंस खो गई। बाप एक लाठी धरे एक उठावे। बोले कि ससुराल गया तो आग लगा दी, वहाँ यहाँ आया तो भैंस खो दी, पहले भैंस खोज करके ला तभी रोटी पानी मिलेंगे। सारा दिन हो गया, ढूंढते ढूंढते भैंस नहीं मिली। बाजार में फिर दोनों मिले। जाट ने पूछा क्या खबर है? भाट बोला कि आते ही मेरे बाप की भैंस खो गई, उसी दिन से ढूंढ रहा हूँ, रोटियों का ठिकाना नहीं। वह बोला मैंने तो पहले ही कहा था नगर बसेरा कर ले। भाट बोला कि तेरे नगर बसेरे में इतना गुण है तो अब कर ले। दोनों नगर बसेरा करने लगे। नगर बसेरा जो करे सोमल धोवे पाँव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ, माँ देना मावसी देगा द्वारका का नाथ, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्टी छठी रास, मेरा जिवड़ा श्री कृष्ण के पास, डालू पानी हो जाएगी झट से निकल जाए मेरा जी। उन्होंने नगर बसेरा किया तो आगे चला तो रास्ते में भैंस मिल गई, लेकर के घर गया। माँ बोली लड़के को आते ही निकाल दिया, सारा दिन हो गया भूखा प्यासा मरते हुए। अब उसकी खूब अच्छी तरह से उसे जिमाया, उसकी खातिरदारी हुई। उन्होंने सारी नगरी में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सब कोई माघ के महीने में पीहर सासरे में आते जाते नगर बसेरा जरूर करें। जय विष्णु भगवान, जय माधव मास। माघ मास की कहानी। प्राचीन काल में नर्मदा तट पर शुभ्रव्रत नामक ब्राह्मण निवास करते थे। वे सभी वेद शास्त्रों के अच्छे ज्ञाता थे, किंतु उनका स्वभाव धन संग्रह करने का अधिक था। उन्होंने धन तो बहुत एकत्र किया। वृद्धावस्था के दौरान उन्हें अनेक रोगों ने घेर लिया। तब उन्हें ज्ञान हुआ कि मैंने पूरे जीवन में धन कमाने में व्यर्थ कर दिया, अब परलोक सुधारना है। तो परलोक को सुधारने के लिए वो बहुत ज़्यादा चिंतातुर हो गए। अचानक उन्हें एक श्लोक आया जिसमें माघ के स्नान की विशेषता बताई गई थी। इसी श्लोक के आधार पर नर्मदा में स्नान करने लगे। नौ दिन तक प्रातः नर्मदा के जल में स्नान किया और दस दिन स्नान के बाद उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। शुभ्रव्रत ने जीवन भर तो कोई अच्छा कार्य नहीं किया था, लेकिन माघ मास में स्नान करने के पश्चात उन्हें उनका जो मन था वो निर्मल हो गया। माघ मास के स्नान करने से उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति हुई। जय विष्णु भगवान, जय माधव मास। तो ऐसे माघ के स्नान में ये कथाएं रोज सुनी जाती हैं।
आप चाहें तो और भी बहुत सारी कथाएं होती हैं, उन्हें भी सुन सकते हैं, परंतु आज की इस वीडियो में मैंने आपको मेन मेन कथाएं सुनाई हैं। आप चाहें तो हमारा ये वीडियो चला करके भी कथाएं सुन सकते हैं, आपका कार्य बहुत ही इजी हो जाएगा। सुबह की पूजा में आप इस वीडियो को प्ले करके आप सारी कथाएं सुन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। कमेंट बॉक्स में राधे राधे भी अवश्य लिखना फ्रेंड्स। और अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। चैनल पर नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना इसी प्रकार की यूजफुल और ज्ञानवर्धक वीडियोस देखने के लिए कि हम हिंदू महिलाएं किस प्रकार से अपने तीज त्यौहार मनाते हैं, कैसे घरों में पाठ पूजा करते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।